Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood की कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ। I hope आपको पसंद आए। सुहागरात की दास्तां पर लिखा था पूरा गाना, लेकिन एक भी शब्द नहीं रहा था भद्दा। सुनकर मचल पड़ता है मन जब 26 साल बाद भी नहीं उतरा है खुमार। हिंदी सिनेमा की 100 साल की यात्रा में अगर ऑल टाइम top फाइव गानों की लिस्ट निकाली जाएगी तो चंद धुनें और शब्द दिमाग में घूम जाएँगे। तुझसे नाराज नहीं है जिंदगी, जीने के लिए सोचा भी नहीं, किसी की मुस्कुराहट हो जैसे कुछ गानों ने समय के चक्र के फेर को बदल ही दिया है। ऐसा ही एक गाना साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई फिल्म दिल से में गुलजार की कलम से फूटा था। इस गाने में गुलजार ने सुहागरात के दिल दुल्हन के मन में चल रहे रहस्य और उसके खूबसूरत एहसासों की कहानी बयां करता है। लेकिन इस गाने की खास बात यह है कि इसमें एक भी शब्द भद्दा और अमर्यादित नहीं है। इस गाना इस गाने जिया जले में गुलजार ने सुहागरात के एहसासों की ऐसी तस्वीरें पेश की है कि संगीत की दुनिया में एक मिसाल बन गई है। इस गाने के जरिए पहली बार लता मंगेशकर और ए आर रहमान ने साथ काम किया था। इस गाने में लता मंगेश ने मंगेशकर ने शुरू का ऐसा जादू फूका कि 26 साल बाद भी इस गाने का खुमार लोगों के मन से नहीं उतरा है। इस गाने का म्यूजिक ऐसा है कि मन को मोह लेता है। इस गाने की कहानी खुद गुलजार ने बताई थी। गुलजार के गानों पर किताब लिखने वाले ट्रांसलेटर नसरीन मुन्नी कबर कबीर के साथ बातचीत में बताते हैं कि मैंने इस गाने को सुहागरात पर दुल्हन के जज्बातों की तस्वीर कैद करने के लिए बनाया था। हालांकि इस गाने में एक भी शब्द भद्दा और अभद्र नहीं था, क्योंकि मैं यह भी जानता था कि अगर गाने में एक भी शब्द अपशब्द होगा तो लता जी गाना नहीं गाएंगी। मैं सुहागरात को बहुत सभ्य अंदाज में नहीं लेता, मैं बस सुहागरात के जज्बातों की तस्वीर खींचना चाहता था। इसके लिए कुछ शब्दों का मैंने इस्तेमाल किया था, जिनमें से मसले फूलों जैसे शब्द शामिल रहे हैं। रात भर बेचारी मेहंदी पैरों तले पिसती है, इस कार दो प्रेमियों के बीच संबंधों को दर्शाना था। साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई फिल्म दिल से में इस गाने को इस्तेमाल किया गया था। डायरेक्टर मणिरत्नम की इस फिल्म में ए आर रहमान ने संगीत दिया था और लिरिक्स गुलजार ने लिखे थे। फिल्म में शाहरुख खान और Manisha Koirala लीड रोल में नजर आए थे। फिल्म का गाना जिया जले भले ही सुपरहिट रहा था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हो गई थी। बॉक्स ऑफिस इंडिया के मुताबिक 11 करोड़ रुपए के बजट से बनी फिल्म ने भारत में 18 करोड़ रुपए की कमाई ही की थी सिर्फ। हालांकि फिल्म को फ्लॉप को टैग तो दिया गया था, लेकिन फिल्म के गाने का खुमार 26 साल बाद भी लोगों के मन से नहीं उतरा है। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.